दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करने वाले S G L T D ten M G tablet के बारे में, जो कि मैनकाइंड फार्मा द्वारा बनाया जाता है। इसमें डापाग्लिफ्लोजिन टेन एम कंटेंट है और इसकी मार्केट प्राइस एम आर पी लगभग एक सौ आठ रुपये है। तो चलो इस वीडियो में जानते हैं S G L T D tablet के यूजेस और सब कुछ। सबसे पहले जानते हैं S G L T D ten tablet के यूजेस के बारे में। S G L T D ten tablet का इस्तेमाल टाइप टू डायबिटीज मेलेटस के इलाज में किया जाता है। Treatment of type two diabetes mellitus का इलाज। S G L T D ten tablet जो कि आपके ब्लड ग्लूकोज लेवल को कम करता है। ये आपके शरीर में मूत्र के माध्यम से अतिरिक्त ग्लूकोज को निकलने में मदद करता है। ब्लड ग्लूकोज के लेवल को कम करना डायबिटीज को नियंत्रित करने का प्रमुख हिस्सा होता है। अगर आप इन स्तरों को नियंत्रित कर पाते हैं तो अपने आप में डायबिटीज के कारण होने वाली किसी भी गंभीर जटिलताएं जैसे कि किडनी का नुकसान, हाथों पैरों का नुकसान आदि जैसे जोखिमों की संभावना कम हो जाएगी। उचित आहार और व्यायाम के साथ साथ इस दवा का नियमित सेवन आपको स्वस्थ और सामान्य जीवन जीने में मदद करेगा। अब जानते हैं G L T D ten tablet के साइड इफेक्ट के बारे में। इस दवा से होने वाले ज़्यादातर साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती और नियमित रूप से इसका सेवन करने से ये साइड इफेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफेक्ट बने रहते हैं या लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। S G L T D ten के सामान्य साइड इफेक्ट जैसे ज़्यादा पेशाब होना, मिचली आना, उल्टी जैसे लक्षण शामिल है। अब जानते हैं G L T D ten tablet का इस्तेमाल कैसे करें या डोसेस के बारे में। इसे साबुत निगले, इसे ना ही चबाए, ना ही कुचले और ना ही तोड़े। S G L T D ten tablet को आप खाने के साथ या भूखे पेट भी ले सकते हैं, लेकिन बेहतर यही होगा कि इसे फिक्स टाइम पर ही लिया जाना चाहिए, क्योंकि इससे आप आपकी दवाई लेना नहीं भूलेंगे दोस्तों। अब जानते हैं S G L T D tablet किस प्रकार काम करता है। S G D S G L T D ten tablet एक एंटी डायबिटिक दवा है। ये मूत्र के माध्यम से अतिरिक्त चीनी को हटाकर काम करता है, चीनी को मतलब शुगर को। <clears throat> अब जानते हैं इसे यूज करने के लिए कुछ खास टिप्स के बारे में। इससे आपके शरीर से बहुत ज़्यादा तरल डिहाइड्रेशन की हानि हो सकती है। ये आपको बार बार पेशाब हो सकती है, बहुत सारा पानी पिए और डिहाइड्रेटेड रहे। अन्य डायबिटीज की दवाओं की तुलना शराब का इस्तेमाल होने पर या अगर भोजन में देरी करते या मिस करते तो आपको लो ब्लड शुगर लेवल का कारण बन सकता है। आपके साथ हमेशा शुगर वाली कुछ खाद्य पदार्थ या फ्रूट जूस रखें ताकि आपको लो ब्लड शुगर के लक्षण जैसे ठंडा पसीना, त्वचा पीला होना, कंपन, एंजाइटी का अनुभव हो तो आप उसे ले सके। इस दवा के सेवन के दौरान नियमित रूप से आपके ब्लड शुगर की निगरानी करें। अगर आपको निरंतर चक्कर आता है, जोड़ों का दर्द होता है या जुकाम जैसे लक्षण या अकारणी जी मिचलना, उल्टी होता है तो तुरंत अपने डॉक्टर को सूचित करें। ये जानकारी आपको कैसी लगी दोस्तों? अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। अंत तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद दोस्तों।